नमो बुद्धाय नेपाल के प्रधान मंत्री सन्मान्य श्री शेर बाहदूर देवबाजी आदर्निय श्रीमति आर्जू देवबाजी सभा में उपस्तित नेपाल सरकार के मंत्रीगण बड़ी संख्या में उपस्तित बाउद भिच्छू एवं बाउद धर्वाब लंबी विभिन्य देशों से पधारे गणमान्य अतिदीगण देवी आर सजनों बुद्ध जेन्ति को पावन अवसरमा यद सभामा उपस्तित यहां हरू सबै लाई संपूर नेपालबासी हरूलाई रविश्वका सबै स्रध्धालू जनलाई लुम्बिने को पवित्र भूमिबाट बुद्ध पुर्णिमा को धेरे धेरे शुपकामना मुझे पहले भी वैशाग पुर्णिमा के दिन बगवान बुद्ध से जुड़े डिव्य स्थलों पर उनसे जुड़े आयोजनों में जाने का अउसर मिलता रहा है और आज भारत के मित्र नेपाल में भगवान बुद्ध की पवित्र जन्मसली लुम्बिनी आने का ये सोभाग ये मिला है कुछ देर पहले माया देवी मंदिर में दर्शन का जो आउसर मुझे मिला वो भी मेरे लिए अब विश्मन निया वो जगह जहां स्वयम भगवान बुद्ध ने जन्म लिया हो वहां की उर्जा वहां की चेत्रा ये अलग ही एहसास है मुझे देखकर भी खुशी हुई कि स्थान के लिए 2014 में मैंने महा बोधी व्रुक्ष की जो सैप्लिंग भेट की थी वो अब विक्सित होकर एक व्रुक्ष बन रहा है साथियों चाहे प्षुपतिनाज जी हो मुक्तिधाम मुक्तिनाज जी हो चाहे जनकपुर धाम हो या फिर लुम्बिनि मैं जब जब नेपाल आता हूँ नेपाल अपने आध्यात्मिक आशिरवाद से मुझे कृतार्थ करता है साथियों जनकपुर में मैंने कहा था कि नेपाल के बिना हमारे राम भी अधूरे हैं मुझे पता है कि आज जब भारत में भगवान स्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है तो नेपाल के लोग भी उतना ही खुशी महसूस कर रहे हैं साथियों नेपाल यानि दुनिया के सबसे उंचे परवत सागर माथा का देश नेपाल यानि दुनिया के अनेक पवित्र तिर्थों मंदिरों और मठों का देश नेपाल यानि दुनिया की प्राचिन सब्भेता संस्कृति को सहच कर रखने वाला देश नेपाल आउदा मलाइक कुने राजनितिक भ्रह्मन भन्दा अलग अउटा छुटे आजधात्मिक अनुभूति हूंच भारत और भारत के लोगों ने हजारों सालों से नेपाल को इसी द्रस्टी और आस्था के साथ देखा है मुझे भिश्वास है अभी कुछ समय पहले जब शेर बहदूर देवबाजी स्रीमति आर्जू देवबाजी भारत गए थे और जैसा अभी देवबाजी ने वरनन किया बनारस का काशी विश्वना धाम की यात्रा की थी तो उन्हें भी ऐसी ही अनुभूति भारत के लिए भी होना बहुत स्वाभाविक है साथियों ये सांजी विरासत ये सांजी संस्कृति ये सांजी आस्ता और ये सांजा प्रेम यही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और ये पूंजी जितनी समर्द होगी हम उतने ही प्रभावी डंग से साथ मिलकर दुनिया तक बगवान बुद्ध का संदेश पहुंचा सकते हैं दुनिया को दिशा देशकते हैं आज जिस तरह की वैश्विक परिस्तित्या बन रही हैं उसमें भारत और नेपाल की निरंतर मजबुती होती मित्रता हमारी गनिश्टता संपूर्ण मानवता के हित का काम करेगी और इसमें भागवान बुद्ध के प्रती हम दोनों ही देशों की आस्ता उनके प्रती असीम सद्धा हमें एक सुत्र में जोडती है एक परिवार का सदस्य बनाती है भावी और बहनों बुद्ध मानवता के सामोहिक बोद का अवतर है बुद्ध बोद भी है और बुद्ध शोद भी है बुद्ध विचार भी है और बुद्ध संसकार भी है बुद्ध इसलिए विशेस हैं कि उन्होंने केवल उपदेश नहीं दिये बलकि उन्होंने मानवता को ज्ञान की अनुभूती करवाई उन्होंने महान वैववशाली राच्य और चरम सुख्ष विधाओं को त्यागने का साहस किया निच्चित रुप से उनका जण्डम किसी साधारन बालक के रुप में नहीं हुआ था लेकिन उन्होंने हमें ये एहसास करवाया कि प्राप्ति से भी ज्यादा महत्वा त्याग का होता है त्याग से ही प्राप्ति पुन्ण होती है इसलिए वो जंगलों में वीचरे उन्होंने तब किया शोद किया उस आत्मसोद के बाद जब वो ग्यान के सिखर तक पहुँचे तो भी उन्होंने किसी चमतकार से लोगों को का कल्यार करने का दावा कभी नहीं किया बलकि भगवान बुद्ध ने हमें वो रास्ता बताया जो उन्होंने खुद जीया था उन्होंने हमें मंत्र दिया था अप्प दीपो भव भिक्खवे अप्प दीपो भव भिक्खवे परिच्छ भिच्छवो ग्रायं मत्बचो नतू गौरवाद अर्थात अपना दीपक स्वयम बनो मेरे बचनों को भी मेरे प्रति आदर के कारण ग्रहन मत करो बलकि उनका परिच्छण करके उन्हें आत्म साथ करो ताथियों बगवान बुद्ध से जुड़ा एक और विशय है जिसका मैं आज जरूर जिक्र करना चाहता हूँ वैशाग प्रनिवा का दिन लुमिनी में सिधार्ट के रुपे बुद्ध का जन्म हुआ इसी दिन बहुद गया मैं वो बहुद प्राप्त करके भगवान बुद्ध बने और इसी दिन कुशी नगर में उनका महा परिनिर्वान हुआ एक ही ती थी एक ही वैशाग पुर्णिमा पर भगवान बुद्ध की जीवन ग्यात्रा के ये पढ़ाव केवल संयोग मात्र नहीं था इसमें बुद्धत्व का वो दार्षनिक संदेश भी है जिसमें जीवन ग्यान और निर्वान तीनों एक साथ है तीनों एक साथ जुड़े हैं यही मानिविये जीवन की पुर्णता है और संबता है इसलिए भगवान बुद्ध ने पुर्णिमा की इस प्रवित्र तीथी को चुना होगा जब हम मानिविये जीवन को इस पुर्णता में देखने लगते हैं तो विभाजन और भेदभाव के लिए कोई जगह नहीं बचती तब हम खुद ही वसुद है कुटुब गम की उस भावणा को जीने लगते हैं जो सरवे भवन्तु सुगिन से लेकर भवतु सब्वमंगलम भवतु सब्वमंगलम के बुद्ध उपदेश तक जलगती है इसलिए भवल गुलिक सीमाओं से उपर उठकर बुद्ध हर किसी के हैं हर किसी के लिए है साथियों भगवान बुद्ध के साथ मेरा एक और समन्द भी है जिसमें अद्वूत संयोग भी है और जो बहुत सूखद भी है जिस स्थान पर मेरा जन्म हुआ गुजरात का वड़नगर वहां सद्धियों पहले बौद्ध सिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र था आज भी वहां प्राचीन आउशेस निकल रहे हैं जिनके समरक्षन का काम जारी है और हम तो जानते हैं हिंदुस्तान में कई नगर ऐसे हैं कई शहर का इस्थान ऐसे हैं जिसको लोग बड़े गर्व के साथ उस राज्य के काशी के रुप में जानते हैं भारत के विशेस्ता रही है और इसलिए काशी के समीप सारनाथ में मेरी आत्मियता आप भी जानते हैं भारत में सारनाथ बोध गया और कुशी नगर से लेकर नेपाल में लुबमिनी तक ये पवितर स्थान हमारी सांजी विरासत और सांजे मुल्यों का प्रतीख है हमें इस विरासत को साथ मिलकर विक्सित करना है और आगे सम्रुद्ध भी करना है अभी हम दोनों देशों के प्रधान मंत्रियों ने यहां इंडिया इंट्रेनस्नल सेंटर पर बुद्धिस कल्चर और हरिटेज का स्चलान्याद भी किया है इसका निर्मान इंट्रेनस्नल बुद्धिस Competition of India दिराक किया जाएगा हमारे सयोग के इस दसकों पुनाने सपने को साकार करने में प्रधान मंत्री देवबाजी ने उनका अहम योगदान है लुम्बिनी डेवलप्मेंट ट्रस्ट के देख्चे रूप में उन्होंने इंटरनेशनल बुद्धिस कन्फेंडरेशन को इसके लिए जमीन देने का निर्णे लिया था और अब इस प्रोजेक को पुरा करने में भी उनकी और से पुरा सयोग किया जा रहा है इसके लिए हम सभी रदैसे उनके आभारी है मुझे खुशी है कि नेपाल सरकार बुद्ध सरकीट और लुम्बिनी के विकास के सभी प्रयासों को सयोग दे रही है विकास की सभी संभावनाओं को भी साकार कर रही है नेपाल में लुम्बिनी मुझ्यम का निर्माण भी दोनों देशों के साजा सयोग का उदारण है और आज हमने लुम्मिनी बुद्धिश उनिवर्सिटी में डॉक्टर बाबा साब आम बेर कर चैर फ़र बुद्धिश टडिश स्थापित करने का भी निर्ड़े लिया साथियों भारत और नेपाल के अनेक तिर्थों ने सद्यों से सभ्यता संस्कृति और ज्ञान की विशाल पनंपरा को गती दी है आज भी इन तिर्थों में पुरी दुनिया से लाखों स्रत दारूहर साल आते हैं हमें भविश में अपने इन प्रयासों को और गती देनी होगी हमारी सरकारों ने भरवा और सौनौली में इंटिग्रेटर चेक पोस्ट बनाने जैसे फैसले भी लिये है इसका कान भी शुरू हो गया ये इस पोस्ट बनने के बाद बॉर्डर पर लोगों के आवागमन के लिए सुभीदा बढ़ेगी भारत आने वाले इंटरनेशनल स्टूरिस जादा आसानी से नेपाल आ सकेंगे साथ ही इससे व्यापार और जरूरी चीजों के टांस्पोर्टेशन को भी गती मिलेगी भारत और नेपाल दोनों ही देशों के बीच मिलकर के काम करने के लिए ऐसी अपार संभावनाए है हमारे इन प्रयासों का लाप दोनों देशों के नागरिकों को मिलेगा साथियों भारत और नेपाल बीच को संबन्द हिमालय जस्ते अटल छे और हिमालय जती के पुरानों छे हमें अपने इन स्वाभावित और नैसर की ग्रिस्तों को हिमालय जितने ही नई उचाई भी देदी है खान पान गीत संगीत पर्वत योहार और रिती रिवाजों से लेकर पारिवारी संबन्दों तक जिन रिस्तों को हमने हजारों सालों तक जिया है हमने साइंस टेक्नलोजी और इंफ्रास्टेक्टर जैसे नए ख्षेत्रों से भी जोड़दा है मुझे संतोष है कि इस दिशा में भारत नेपाल के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम कर रहा है लुम्बिनी बुद्धिष्ट उनिवर्सिटी, काठमंडू उनिवर्सिटी और त्रिभिवन उनिवर्सिटी में भारत का सहयोग और प्रयास इसके बड़े उदारन है मैं इस छेत्र में अपने आपसी सहयोग के विस्तार के लिए और भी कई बड़ी संभावनाएं देखता हूँ हम इन संभावनाओं को और भारत नेपाल के सपनों को साथ मिलकर साकार करेंगे हमारे सक्षम युवा सभलता के सिखर पर बढ़ते हुए पूरी दुनिया में बुद्ध की सिख्षाओं के संदेश वाहाग बनेंगे साथियों भगवान बुद्ध का कथन है सुपबुद्धम प्रभजन्ति सदा गोतम सावका एसम दिवाच रतोच भावनाय रतो मनो अर्थात जो हमेशा मैच्तिरी भावना में सद भावना में लगे रहते हैं गवतम के वे अनुआई हमेशा जागरत रहते हैं यानि वही बुद्ध के वास्तिविक अनुआई है इसी भाव को लेकर आज हमें पूरी मानोता के लिए काम करना है इसी भाव को लेकर हमें संसार में मैत्री भाव को मजबूत करना है भारत रण नेपाल बिच को मित्र ताले यस मानविय संकल पलाई पुरागर्ण यसए गरी मिलेर काम गरी हने कुरामा मलाई पुर्ण विश्वास्च इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर से वैशाग पुर्णिमा की अनेक अनेक शुपकामना है नमो बुद्धायो नमो बुद्धायो नमो बुद्धायो लुद्धायो